अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताके हमारी नई आने वाली तुमाम वीडियो की निटिफिशन आपको मिलते रहें और आप अगर खवातीन गरों में काम करना खाना पकाना बंद कर दें तो क्या होगा तो मैंने हैस्ते हुआ कहा कि कुछ भी नहीं होगा खुद भूकी रहेंगी उनके बच्चे भूके रहेंगे तो खातों ने का और मियां मियां को कुछ भी नहीं जाएगा मियां जहां बाहर आता जाता है कुछ भी खा लेगा तो उसने कहा कि नहीं यह नहीं हो सकता तो मैंन ना उसके मुझ से क्या करें कोई खेल उड़के नहीं अंदर जाती वहीं कमरे में बिस्किट्स भी होते हैं आते जाते वह को बर्गर भी ले आते हैं और बाद बीबियां जब देख लेती हैं तुसी की चुवे में को डुक डुक के खान डायो तो इट हैपन्स जो जिसके पा होता है अच्छा ये स्वाल खालसते ने एक खातून का बनाय हुआ था तो उसका फिजवाब भी वैसे ही गया उस खातून ने मुझ से पूछा कि मर्द खवातीन पे बुरे तफसरे करते हैं मैंने का नहीं ऐसा नहीं है खवातीन पे जो सबसे ज़्यादा दिल को दुखी देने वाले तफसरे करते हैं वो खवातीन है अब जूर्दा कर देती हैं लग पजजाब की खवातीन के बारे में जो परानी खवातीन है आप शहर की सबसे खुपसरों लड़की को ब्या के ले जाएं मोटी मोटी आंखों वाली आप उसे कहें वो जो होती है जिल जैसी बैटके कहना होता है नहीं मज नहीं अखा लिए अब कहां वो एश्विर राय की आंखें कहें वो मोटे मोटे डेले कहां वो खुबसरत उसको एक मिनिट में उसने जिए यह मर्द नहीं करते कभी सुसर इस तरह की बात नहीं करेगा अच्छा साथ उदन फे कहना उसको मिया को मुखातब करके एक तेरी मिनू मज वह मूट अखां टाडडडड़ के वेंदी यह यह वेखती है चुक्के पजाब के अलगलग खितों में हर 20 किलो मेटर को टोन बदल जाती है कि यह भैंस की आंखों वाली लड़की जो तुम ब्या के लाए हो यह मुझे उससे खूरती है और अच्छा अब उसकी आंखें एक लिम्हे में जीरो हो गई कुछ लोग हंस पड़ेंगे लेकिन जिसकी आंखों को आपने यह किया है उसके दिल पे क्या बीतेगी यह जुरुम यह जुमले हैं यह पूरी बद्नियती के साथ कह जाते हैं और यह सासें कहती हैं यह नंदें कहती हैं क्या ख्याल है यह दोनों औरतें नहीं होती मर्द आम तोर पे इतनी दिलाजारी नहीं करते मर्द आपके दिल को चीर के टोटे करके नहीं रखते गुसा उन्हें आएगा गाली वैली भी निकाल देंगे नहीं करना चाहिए कोई जवाज नहीं है चुप हो जाएं लेकिन ये जो खवातीन करती है ये सची बात है डिप्रेशन के और ये टेंशन के जितने केसिस हैं उनमें से नवे फिसल के पीछे औरते होते हैं लेकिन इस वक्त हमने जो आज मसला चुना है ये एक इस पे खराबी के वज़ा कि मर्द है लेकिन गोर करें तो खराबी की वज़ा यहां भी खातून खुद है मिस एवाई मुगल सर जी मेरा एक्स मुझको बहुत तंग करता है वो बोलता है कि शादी करो ना करो मेरे साथ मिलती रहो मेरे वालदेन मेरी शादी कर रहे हैं और वो मुझे कहता है कि मैं तुम्हें बरबाद कर दूँगा अगर तुमने मुझे से शादी के बाद भी राप्ता ना रखा मेरे बचे एक गलती होती है एक गलती का बाप होता है बलंडर कहते हैं से अंग्रेज़ में आपने पहले भी बलंडर मारा है एक ऐसे घटिया कम जर्फ और कमीनी आदमी के साथ आपने तालो कर रखा है जो बन्यादी तौर पे हवस का मारा हुआ है जो बन्यादी तौर पे आपके इमान को भी खा गया आपकी जो सोशल डेपुटिशन है वो भी खा जाएगा आप सोचिए उसे सौय आपके जिसम के उसे आपकी कोई रू से तालो क है उसे आपकी खुशी से उसे आपकी काम्याबी से उसे आपकी जिंदगी और आखर से कहीं से कोई तालो क लगता है उसे सिर्फ अपना मतलब चाहिए जो आपने उसको प्रॉइड किया गलत किया गुना किया ये आपको फॉरन रुकना चाहिए अगर नहीं रुकोगे तो मेरे बच्चे आप में और एक कॉल गर्ल में क्या फर्क रह जाएगा यनि कॉल गर्ल पैसे लेती है और गुना करती है और आप ये तसवर कर सकते हो कि शादी के बाद जब आपको आपकी टोटल वफदारी को आप अल्ला और रसूल को गवाब बनाके ये बताओगे कि अब मैं सिर्फ इस मर्द के साथ वफदार रहूंगी मेरा जिसम मेरी रूफ मेरा सोचना सब मेरा जीना मेरा मरना सब इसके लिए जैसे हम जो एहल इमान है कि हमारा जीना मरना सब आप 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 ने लिए जोड़ दिया खानदान को भी छोड़ दिया अब जो खानदान की रुसवाई अगर ये बदबखत यासा कुछ करता है तो फिर डिरने कांपने लरजने की बजाए अपने खानदान के किसी एक दो लोगों को साथ लेके लिट गुना किया और दूसरा आपको कर अच्छा ब्लैक मेलिंग का अगर को मैसेज उसने दिया हुआ है तो वो फॉरण उसको कॉपी कर किसी और जोगा रिकॉर्ड कर ले यह तो तुझारे डिलीट कर देगा तो इसलिए ये हरकत भी एक लड़की ने की है और उसके बाद तीन का नुकसान होता है उसका अल्ला के हां मूँ दिखाने के काबल नी रहते हैं खानदान के हां जी बात है खानदान की बनी बनाई इज्जत मत्टी में मिल जाती है और तीसरा खुद आप आप क्या अपने आपको अपने मिया के सामने फेस कर पाऊगे अच्छा ऐसी जो बच है दिल दुखता है मगर उनमें जो इनोसिंट होती है उनको हम हल्प कर देते हैं उनकी वरजैनिटी की वाफ़ी का उनको ट्रीट्मेंट कर देते हैं लेकिन जिनोंने अब अगर जान बूझ के आपकी सिकर साथ लिविंग रिशिशिप लिविंग रिशिशिप इस गुना स इसे बत्रीन चीज़ है कि आप जानते पूछते हैं एक हराम जिद्गी गुजार लिया नो वे उनकी कोई भी मदद नहीं करते हैं और उनकी कोई भी मदद नहीं कर सकते हैं यह याद रखेंगा वो किसी सर्जन के पास जाओगे पाकिस्तान में कोई सर्जन नहीं है जो काम बनने के काबल नहीं रहाँ तो वहां हलका सा जो एक कट या एक टांका गलत लग गया तो उसके बाहर अब मैं तफसील नहीं बताना चाहता लेकिन यह सजा होती है जो पर मिलती है कुदरत की तरफ से किसी बनने का हाथ अचानक वो अपरेट करते हुए कांप जाए उसक की तो कुटाही या गलती गिनी जाएगी पर असल में तो कुदरत का फैसला होता है वो सजा दे रही होती है अगर आपका दिल मुमन नहीं है आपके दिल ने अपने आपको नहीं किया गलती पे सौरी नहीं की अल्ला से अस्तखफार नहीं किया उस वक जो गुसा आना चाहि अच्छा गुसे के बारे में कई सारे आई हुए स्वाल तो बटा जी जिनको लड़कियों को गुसा आता है ये लड़कों को गुसा आता है मुझसे मिलने से पहले बहते है हमारा जो एंगर मेनेजमेंट का कॉर्स है वो कर लीजिए ताके आप अपनी एंगर के बेसिक संभालने को जान से कैसे हमने जाना है खुद अपने आपको जानना भी ज़रूर ही आपके लिए तो जो वो कॉर्सित हैं वो भी ज़रूर कीजिए अख्तर अबास को दीजिए अजाज़त असलाव ने